नमस्कर्ट स्वागत है आपका आप देख रहे हैं दानियूस और मेरानी गुपता आपके साथ नागरिक्ता संशोधन कानहून यानि की सिये देश भर में लागू हो चुका है एक दिन पहले यानि की 11 मार्श को ही केंद्र की मुदी सरकार ने से लागू करने का मिली जुली प्रतिक्रियाए सामने आ रही है संगठन इसे एतिहासिक फैसला बता रहा है तो कुछ ऐसे भी लोग हैं जो की विपक्षी पार्टियों से जुड़े हुए वो इसे कानून के खलाफ बता रहे हैं और इसके खलाफ न सर्फ बयानबाजी की ज़ा रही है बलकि क पुछ ऐसे बी जगह है खासकर असम वहां पर इसके खलाफ विरोत प्रदेशंग भी देखने को मिल रहा है ऐसे में देश भर में इस वक्त पुलिस जो है वह हाई अलर्ट पर हैry पिर चाहें हम दिली की बात करें असम की बात करें उतर प्रदेश की बात करें यह ऐसे इलाके हैं जहां पर सम्वेदन शील इलाकों में फ्लाइग मार्च किया गया है पुलिस लगातार गर्ष्ट कर रही है और बेहद सलीखे से निपटने की कोशिश कर रही है ऐसे में बात अगर हम असम की करें तो असम में बखादा ना सिर्फ सियम के द्वारा ये अल्टिमेटम दिया गया है कि जो संगठन इसके खलाफ प्रदर्शन करेंगे उनके खलाफ एक्शन होगा बलकि असम की पुलिस ने भी ये ऐलान कर दिया है कि जो भी लोग सरकारी संपत्ति आपर निजी संपत्ति को नुकसान पहुचाएंगे सिये के खलाफ प्रदर्शन के नाम पर उनके और इनसे जिम्मेदार और जुड़े हुए संगठनों से ही इसका पैसाव वसूल किया जाएगा तो भाई दूसरी और आपको बता दे कि उत्तर प्रदेश के डीजीपी प्रशान्त कुमार ने पहले से ही कहा था कि हमें इस बा समेधन शील एरिया रहा है क्योंकि 2020 में देखने को मिला था कि दिल्ली में किस कदर दंग्य हुए थे ऐसे में दिल्ली में भी लगातार पुलस हाई अलर्ट में हैं और यहां पर भी कई सारे ऐसे इसे इलाके है फिरचाए वो शाहिन बाग हो सीलमपूर हो ऐसे एरिया पर पुलस की पैनी नजर बनी हुई है बता दे कि उत्तर प्रदेश में सीय लागू होने के साथ ही यूपी के डीज़पी प्रशांत कुमार ने पुरी पुलस प्रशासन को अलर्ट मोट पर रहने का निर्देश दिया है उन्होंने सभी अफसरों को ब्रहमर शील रहने के निर कर रखा है राज में किसी भी तरीके से कान्हून विवस्था को बिगड़ने नहीं दिया जाएगा और अब इसी के साथ ही उन्होंने एक और बयान जारी किया है जहां पर उनका ये कहना है कि संवेदर शील इलाकों में फूट पेट्रोलिंग सीसी टीवी कैमरे ड्रोन आद और लोगों को बखादा इसके बारे में जानकारी दी जाए वहीं सूशल मीडिया पर भी भड़काओ पोस्ट और आपत्ति जनक पोस्ट पर भी कारवाई के निर्देश दिये ज़ा रहे हैं एक बार सुनिए कि उत्तर प्रदेश के डीजीपी प्रशांद कुमार क्या कह र है उसको लेकर हम लोग तैयारिया कर रहे हैं कि सीए के जो रूस नोटिफाई किये गए हैं उसके माद उसकी लिए मुझे आपको अगत कराना है कि यह एक इनेबलिंग प्रोवीजन है इसमें ऐसे वेक्तियों को नागरिकता दी जाने की बात है जो कि अन देशों से कुछ प्रोशी देशों से जो लोग यहां धार्मिक प्रोवीजन के कारण यहां आए हैं इसमें किसी भी भारतिये नागरिक के नागरिकता जाने की बात नहीं है तो मुझे नहीं लगता कि इसको लेके कोई समस्या आने वाली है लेकिन हमारे लोग लगातार सभी धर्म हैं उनके साथ टच में हैं और सभी धार्मिक नेताओं के बयान भी आये हैं कि वो इन चीजों पूरा पढ़ेंगे अध्यान करेंगे तो जो फीड़बैक मिल रहा है पॉजिटीव है अभी चीजे सभी जगर सामाने हैं एतिहात के तौर पे पुलिस अतरक्ता बरत रही है ह कीजेए हमारे 179 कंपनी पी एसी सताथ सौ कंपनी सी एक पीएफ हमने डिपलाय कर रखी है हमारे जितने भी एक वेकोपमेंट्स हैसे कि हमारे को तरशिव सर जे सीजों अधिया है यह सभी चीजों का व्याष्थापन बहुत ही सूनियोजिद्धन से अमारी फीड़ के टीम ने किया है प्रशासन और पुलिस की टीमें लगातार पेट्रोलिंग कर रही है और हमारी वारता सभी stakeholders के साथ चल रही है मुझे पुरा विश्वास है कि सब के सहीयोग से इस समय इस बार किसी तरह की कानून विवस्ता की सिती उत्पर नहीं होने दी जाएगी साथ ही साथ ऐसे लोगों पर भी हमारी कड़ी दिश्टी है जिनके द्वारा महौल को खराब करने की कोशिश की जा सकती है तो उस पर हमारी सतर्ग दिश्टी है हम उन पर आवशक्त पढ़ने पर कठोर कारवाई करे ही है हमारा जो कंट्रोल रूम है पुलिस मुख्याले का ओवी राजपतित अधिकारी के नेत्रित में लगातार चीज़ों पर सतर्ग दिश्टी रखे हुए दूसरी और गोहाटी पुलस ने उन संगछनों को कानहुनी नोटिस जारी कर दिया है जिन्होंने सीए के विरोध लगने पर भारतिय दंड सहीता यानि कि IPC और सारवजनिक संपतिक श्वती निवारण अधिनियम सहित कानहुन के उचित प्रावधानों के तहत कानहुनी कारवाई की जाएगी इसके अलावा सारवजनिक और निजी संपतियों को नुकसान की कुल लागत आप से और आपके संगठन से ही वसूल की जाएगी यानि कि जिन संगठनों के द्वारा ये प्रदर्शन किया जाएगा विरोध किया जाएगा और अगर इस प्रदर्शन में किसी को नुकसान होता है या फिर निजी और सरकारी संपति को नुकसान पहुचाया जाता है तो इसकी वसूली भी जिम्मेदार संगठन से ही वसुली चाहेगी वहाई दूसरी और असम के मुख्यमंत्री हिमंता विश्व सर्मा ने भी सीए का विरोध करने वालों को सुप्रीम कोड जाने की सला दी है उन्होंने कहा है कि सडकों पर विरोध प्रदर्शन करने से कोई हल नहीं निकलेगा सीए कि असम के सोनितपुर जिले में कानहुन व्यवस्था से जुड़ी सम्वेदर श्रील स्थती को देखते हुए धारा 144 लागू कर दी गई है पुलिस को संदे है कि यहां शांती व्यवस्था बिगड़ सकती है पुलिस का कहना है कि असमाजिक तत्व जिले की शांती में अखीमपूर नलबाडी डिब्रुगर और तेजपूर सहित राज्ज के कई हिस्सों में प्रदर्शन कारियों ने सीए की प्रतियान चलाई थी 16 पक्षी संयुक्त विपक्षी मंच पहले ही चरणबद तरीके से आज राजव्यापी बंद का और हर्ताल का एलान कर चुका है आपको बता दे कि वहीं सीए लागू होने के बाद दिल्ली के कई हिस्सों में भी सुरक्षा विवस्था कड़ी कर दी गई है अर्दसैनिक बलों के जवानों ने उत्तरपूर्वी हिस्सों शाहिन बाग जामिया नगर और अन्य समेधन शील इलाकों में रात्री गश्त और फ्लैग मार्च गया बता दे कि जब 11 दिसंबर 2019 को संसद में सीए बिल पारित के आ गया था तब दिल्ली सहीत पुरे देश में विरोत प्रदर्शन हुए थे इसमें दो हसार उनीस और बीस के महिनों में सीए विरोत प्रदर्शन जारी रहा था जामिया मीलिया इसलामिया शाहीन बाग इस आंदोलन का केंद्र रहा था 2020 की सुरवात में इस मुद्दे पर शहर के पुर्वोत्तर हिस्सों में सामप्रदाइक दंगे भी हुए थे जिसमें तिरिपल लोग मारे गये थे और पांसो से अधिक लोग घाल हुए थे ऐसे में इस बार जब सरकार की से लागू कर दिया गया है तो पूरी तरीके से पुलस और जो अर्द सेनिक बल है वो अलर्ट मोड पर है और लगातार ऐसे कई सारे समेधन शील इलाके हैं जहां पर गश्ट कर रही है ताकि किसी भी तरीके से कोई अप्रिय घटना घटत ना हो फिलाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं धन्यवाद